बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू क्विक रिव्यू। और क्विक रिव्यू में आज हम स्टार्ट करने लगे हैं जी International Relations की सीरीज़, और इसमें हम आज सबसे पहले जो है वो डिस्कस करने जा रहे हैं इसका इंट्रोडक्शन, यानी कि आज हम जो है देखेंगे फर्स्ट लेक्चर के अंदर कि IR जो है वो क्या है और ये जो सब्जेक्ट है एक्चुअली में ये डील किसको करता है, ठीक है। और ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है इसलिए क्योंकि आजकल आपको पता है कि IR ही जो है वो इवन पूरी दुनिया को रन कर रहा है या पूरी दुनिया को जो चला रहा है वो ये सबसे मेजर सब्जेक्ट है और सबसे तेज़ी से चेंज होने वाला सब्जेक्ट जो है वो भी IR ही है इस टाइम पे, ठीक है। तो आज फर्स्ट लेक्चर के अंदर हम बात करने लगे हैं जी सबसे पहले significance of IR in everyday life, यानी कि एवरीडे लाइफ के अंदर जो है वो IR किस तरह से इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि मैं IR को क्यों स्टडी करूं, यानी उसका जो लिंक है वो किन सब्जेक्ट्स के साथ है और एक्चुअली में वो डील किसे करता है, ठीक है। दूसरा हम बात करेंगे जी एवोल्यूशन ऑफ स्टेट सिस्टम की, और बहुत ही ब्रीफली बात करेंगे क्योंकि जब हम आगे बढ़ेंगे तो सेकंड लेक्चर के अंदर हम जब डिस्कस करेंगे history of IR, ठीक है, तो उसके अंदर जो है हम स्टेट सिस्टम को डिटेल से जो है वो डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम इस चेंजिंग वर्ल्ड के अंदर देखेंगे कि IR जो है वो कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हम किन बातों का आंसर लेने की कोशिश करेंगे। और उसमें सबसे पहले क्या है जी कि भाई why we should study IR, कि हम IR को क्यों स्टडी करते हैं, पहली बात। और दूसरा, जब हर स्टेट इंडिपेंडेंट है, एक क्वेश्चन है कि हर स्टेट इंडिपेंडेंट है तो फिर हमें क्या ज़रूरत है IR की International Relations को स्टडी करने की। कि एक बात है ना कि अगर हर कोई आज़ाद है तो फिर सवाल ये है कि फिर उसका दूसरे के साथ क्या लिंक है, और अगर कोई लिंक है तो वो किन बेसिस के ऊपर है। ये सबसे मेजर क्वेश्चन IR के अंदर होता है। अच्छा, इसके अलावा हम बात करेंगे जी कोर वैल्यूज़ ऑफ स्टेट की, और इसको देखेंगे और इसको भी हम जो है सरसरी से डिस्कस करेंगे इस, क्योंकि इसको जब आगे हम नेशन स्टेट की बात करेंगे तो उसमें डिटेल से बात करेंगे। और फिर हम बात करेंगे जी हाउ स्टेट फर्म्स, कैसे स्टेट्स जो हैं वजूद में आई, उसके बाद इंपीरियल स्टेट्स जो हैं और आज कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेट्स आज के ज़माने की ये कैसी हैं, और जो इकॉनमी है ख़ास करके इसका क्या लिंक है International Relations के साथ, क्योंकि आज सबसे ज़्यादा अगर International Relations को स्टडी किया जा रहा है तो वो इसी कॉन्टेक्स्ट के अंदर किया जा रहा है, इकॉनमी के कॉन्टेक्स्ट के अंदर, कि हर मुल्क अगर दूसरे के साथ रिलेशन रखना चाहता है या उसके हैं तो वो इसी के अंदर हैं कि उसके कहाँ पे इकनॉमिकली जहाँ पे मफाद जो है वो मैच हो रहे हैं। और इसके अलावा हम देखेंगे ग्लोबलाइजेशन जो है वो किस तरह से IR को फास्टली जो है वो चेंज कर रही है और क्या-क्या चैलेंजेस पैदा कर रही है IR के लिए, ठीक है, कि भाई ग्लोबलाइजेशन जो है अब उसने किस तरह से IR को टफ बना दिया मज़ीद और इसकी स्टडी को इतना ज़्यादा कॉम्प्लेक्स कर दिया। तो देखते हैं। अब सबसे पहले अगर हम बात करें IR की एवरीडे लाइफ के अंदर, तो देखिए एक बहुत सिंपल सी बात यह है कि IR का जो मतलब है वो क्या है जी, International Relations। अब International Relations नॉर्मली जो इसकी डेफिनेशन की जाती है वो क्या है कि जो ऑफिशियल रिलेशंस हैं, ठीक है, जो भी ऑफिशियल Relations हैं एक स्टेट के दूसरी स्टेट के साथ, उनको IR कहा जाता है। लेकिन अब इसके अंदर बहुत सी ऐसी चीज़ें शामिल हैं जो कि ऑफिशियली नहीं, लेकिन फिर भी वो IR का हिस्सा है, इवन वो ज़्यादा इम्पैक्ट करती हैं। जैसे कि एनजीओज़ की अगर हम बात करते हैं, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस की, ठीक है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस की अगर हम बात करते हैं, वो ये ऐसी चीज़ें हैं जो कि बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस कर रही हैं इस टाइम पे IR को, ठीक है। तो इसका मतलब IR इस टाइम पे हर तरह से लिंक्ड है। अब यहाँ पे एक बहुत सिंपल सा क्वेश्चन ये पैदा होता है, ठीक है, और वो क्या कि भाई मेरे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है IR। चलिए हम तो स्टडी कर रहे हैं ना एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, हमें तो इसका आंसर जानने की ज़रूरत है ही नहीं, फिर भी हमें करना ही करना है। लेकिन एक कॉमन सा क्वेश्चन है कि मेरे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, मैं कहाँ पे कनेक्टेड हूँ international relation से, ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो मेरे लिए पैदा होता है। तो एवरीडे लाइफ का हमें आइडिया भी इसी से होगा कि मेरे लिए कितना इंपॉर्टेंट है। अब देखिए उसमें सबसे पहली चीज़ ये है कि अब यहाँ पे आइए ज़रा कि अगर हम ये देखते हैं कि एक स्टेट जो है, एक रियासत जो है, उस रियासत का पर्पस क्या है भाई। सबसे पहले तो क्वेश्चन ये है ना कि एक रियासत क्यों वजूद में आई। अब इसको हम जब आगे जब जाएंगे international relations के अंदर, तो हम जब डिटेल से थ्योरीज को डिस्कस करेंगे, रियलिज्म की, आइडियलिज्म की, तो उनको जब हम देखेंगे तो उसमें हमें क्या आइडिया होगा कि भाई जो स्टेट है वो बनाई क्यों गई। ऑलरेडी हम political science अगर आप लोगों ने पढ़ी हुई है तो उसके अंदर हम डिस्कस कर, कर चुके हैं इस बात को कि भाई डिफरेंट फिलोसोफर्स जो हैं उन्होंने क्या जो है वो सोच दी कि स्टेट क्यों बनाई गई, एक रियासत जो है वो क्यों बनाई गई। तो एक बहुत सिंपल सा इसका आंसर क्या है कि भाई रियासत इसलिए बनाई गई क्योंकि हमें security हासिल हो सके, हम पीसफुली रह सके, हमें इंसाफ हासिल हो और हम आज़ाद हों वहाँ पे और वेलफेयर हो सके हमारी। यानी ये वो कोर वैल्यूज़ हैं किसी भी स्टेट की जो ये बताती हैं कि एक स्टेट का पर्पज़ क्या हो सकता है। देखिए स्टेट अब नहीं थी तो क्या था, तो इसका मतलब ये है कि बहुत से फिलोसफर्स ने कहा बहुत अच्छा था, बहुत अच्छा था मतलब कि भाई सब बहुत ही अच्छा था क्योंकि ना कोई प्रॉपर्टी थी, ना कोई जायदाद का कोई तनाज़ा था, ना कोई लड़ाई थी, ना कोई बड़ा था ना कोई छोटा, सब बराबर थे। एक क्वेश्चन तो ये है। फिर कुछ फिलोसफर्स ने कहा ना भाई ना, ऐसा बिल्कुल भी नहीं, जब स्टेट नहीं थी तो स्टेट ऑफ अनार्की थी। इसका मतलब क्या है, स्टेट ऑफ अनार्की क्या है कि एक सिविल वॉर थी, हर शख्स दूसरे के साथ जो है लड़ाई झगड़े में लगा हुआ है, तो यानी कोई रूल्स नहीं, कोई लॉज नहीं, कोई पीस नहीं, कोई फ्रीडम नहीं, कोई प्रोटेक्शन नहीं। तो इसका मतलब वो जो हम सुनते आए हैं सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, कि भाई history हमें क्या बताती है, जो एवोल्यूशन है वो क्या बताता है कि सर्वाइव उसी ने किया या वही कर सकता है जो सबसे फिट है। इसका मतलब लड़ाई झगड़ा था, वहां पे ताकत का इस्तेमाल था और ताकत सबसे इंपॉर्टेंट थी। तो इस ताकत को बैलेंस करने के लिए, इस पावर को बैलेंस करने के लिए स्टेट बनाई गई कि भाई सब जो है वो इक्वल हैं, ठीक है। अब स्टेट का जो बेसिक पर्पस था वो क्या हुआ, इसका मतलब कि हम स्टेट इसलिए बनाई कि भाई मुझे जो है वो security हासिल हो, मुझे जो है वो सुकून, अमन, पीस हासिल हो, मुझे इंसाफ हासिल हो, ठीक है, और मैं आज़ाद हूँ सबसे बड़ी बात, और मेरी वेलफेयर हो सके, ठीक है, मेरे लिए यानी कि मुझे फैसिलिटेट किया जाए और स्टेट की तरह से किया जाए, उसके अगेंस्ट में स्टेट मुझसे जो मांगती है वो सर्विसेज उसे दूँ।
अब ये जो पर्पज़ है स्टेट का, ठीक है, ये जो हमें नज़र आ रही है, तो अगर इसकी बात की जाए तो क्या इससे मैं लिंक हूँ या नहीं, ठीक है। अगर मैं इससे लिंक हूँ, ऑब्वियसली मुझे security चाहिए, मुझे पीस चाहिए, मुझे जस्टिस चाहिए, मुझे फ्रीडम चाहिए और मुझे वेलफेयर चाहिए। तो अगर मुझे चाहिए तो मुझे तब मिलेगा जब रियासत के पास खुद होगा। जब एक शख्स के पास एक चीज़ है नहीं तो वो कैसे दे सकता है? अगर एक बंदे के पास नॉलेज ही नहीं, इल्म नहीं, तो वो दूसरे को दे सकता है? नहीं दे सकता। इसका मतलब उसके पास कुछ होगा तो वो दूसरे को देगा। बिल्कुल वैसे ही जब स्टेट के पास खुद की security होगी तो वो दूसरे को देगा। जब खुद का पीस होगा, खुद का जस्टिस होगा, खुद की फ्रीडम होगी और खुद की वेलफेयर होगी, तब जाके स्टेट अपने जो वहाँ की पब्लिक है उसको क्या करेगी, ये चीज़ें प्रोवाइड कर सकेगी, अदरवाइज़ वो नहीं कर सकती। जैसे आज देखिए कमज़ोर जो स्टेट्स हैं, अगर उनकी बात की जाए तो वहाँ पे क्या है, पाकिस्तान की ही बात करें, क्या यहाँ पे हंड्रेड परसेंट आपको security है, पीस है, जस्टिस है, इंसाफ की फराहमी? क्योंकि रियासत कमज़ोर है, इसका मतलब ये चीज़ें रियासत के पास खुद जो है वो हंड्रेड परसेंट मौजूद नहीं, उनकी श्योरिटी नहीं, तो वो हमें कैसे देगी। इसलिए अब रियासत इन चीज़ों को मेंटेन करने के लिए क्या करती है, ताल्लुकात बनाती है, international relations, यानी उसको फिर क्या करना पड़ता है, लिंक बनाना पड़ता है दूसरे ममालिक के साथ इन चीज़ों के हुसूल के लिए, अपनी प्रोटेक्शन के लिए, अपनी security के लिए, अपनी ट्रेड के लिए। तो इसका मतलब ये है कि अब नेचुरली जो है मैं कनेक्टेड हूँ स्टेट से, तो इसका मतलब मैं कनेक्टेड हूँ IR से। बिल्कुल अगर आप कनेक्ट हैं स्टेट से, क्योंकि आप स्टेट के लोग हैं, तो इसका मतलब यह है स्टेट IR से कनेक्टेड है, हम जो है वो किससे कनेक्टेड हैं, IR से। तो इसका मतलब यह है कि एवरीडे लाइफ के अंदर अगर हम बात करें तो हम IR से कनेक्टेड हैं हर तरह से। आगे देखते हैं, आगे भी हमें नजर आएगा कैसे हम कनेक्टेड हैं। अब देखिए अगर बात करते हैं security की, ठीक है, security की बात करते हैं, security एंड पीस की अगर हम बात करें IR के हवाले से, तो देखिए एक स्टेट अपनी security को कैसे मेंटेन करेगी। लेट सपोज अगर हमें प्रॉब्लम है इंडिया से, अगर हम बात करते हैं हमें प्रॉब्लम है इंडिया से या किसी और छोटी स्टेट को प्रॉब्लम है किसी बड़ी स्टेट से, तो ऑब्वियसली उसे क्या करना पड़ेगा, उसे अपनी security को प्रोटेक्ट करने के लिए अलायंस बनाने पड़ेंगे, दूसरे ममालिक के साथ बढ़ना पड़ेगा, दोस्ती बनानी पड़ेगी। बिल्कुल वैसे ही जैसे अगर मैं कमज़ोर हूँ, ठीक है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे कुछ रिलेशंस बिल्ड करने पड़ेंगे अपने जैसे लोगों के साथ या ख़ास करके अपने से ताकतवर लोगों के साथ। हर कोई अपने से ताकतवर लोगों के साथ उठना बैठना चाहता है, ऐसा ही है। तो जब मैं रिलेशन बिल्ड करूंगा तो मेरी ताकत भी ज़्यादा होगी, इसका मतलब वो शख्स मुझे प्रोटेक्ट करेगा उस ताकतवर के अगेंस्ट में। बिल्कुल स्टेट भी वैसे ही करती है। इसका मतलब स्टेट्स security के लिए सबसे पहले जो है वो क्या करती हैं, वो डिपेंड करती हैं IR के ऊपर और दूसरे ममालिक के साथ लिंक बनाती हैं, और ख़ास करके जो कमज़ोर स्टेट्स हैं। दूसरा अगर बात की जाए इकोनॉमी और ट्रेड की, तो देखिए सबसे मेजर जो आज की डिस्कशन हो रही है वो इकोनॉमी के ऊपर ही हो रही है, IR की सारी की सारी डिबेट, क्योंकि अब ग्लोबलाइजेशन है तो ग्लोबलाइजेशन में बहुत से जहां पे प्रॉब्लम्स हैं वहीं पे सबसे क्या बड़ी चीज़ है जी, अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं। तो अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं, इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ हैं। अब इकोनॉमिकली देखिए बात बहुत सिंपल सी बात है कि एक मुल्क जो है दूसरे मुल्क के साथ क्यों अलायंस बनाएगा, या उनकी एनजीओ के साथ कैसे उसके रिलेशंस होंगे, एनजीओ दूसरे ममालिक में आके अपना काम करेंगी, वो क्यों करेंगी? इसीलिए करेंगी क्योंकि स्टेट को या रियासत को उससे फ़ायदा होगा। सियासत, रियासत जो है उन्हें अलाउ करेगी कि वो काम करें। इसी तरह से रियासत खुद क्या करेगी, दूसरे ममालिक के साथ ट्रेड एग्रीमेंट्स करेगी और ट्रेड को बढ़ाएगी। जो चीज़ हमारे पास सरप्लस वैल्यू के अंदर है हम वो देंगे दूसरों को, और उसके अगेंस्ट में जो उनके पास सरप्लस है वो हमें देंगे, ठीक है। इससे क्या होगा, इससे हमारी ट्रेड बढ़ेगी, हमारे जो एक पूरे का पूरा सिस्टम है वो रन होगा बहुत अच्छे से। इसका मतलब ये है कि ये जो ट्रेड है ये इस टाइम पे सबसे इंपॉर्टेंट है International relations के अंदर, और इसका पर्पस भी यही है कि आज अगर देखिए, अगर आज हमारी इंडिया के साथ नहीं बनती, जैसे नहीं बन रही, तो हमें प्रॉब्लम कहाँ पे हो रही है? हमें ट्रेड में प्रॉब्लम हो रही है, उन्हें भी हो रही है, हमें भी ट्रेड के अंदर प्रॉब्लम हो रही है कि हमें दूर से अगर चीज़ें मंगवानी पड़ती हैं तो महंगी हैं, या वो चीज़ें जो हमारे पास मौजूद नहीं हम वहाँ से ले सकते हैं, लेकिन हम अपने रिलेशंस की वजह से नहीं ले पाते, ठीक है। इसका मतलब इकोनॉमी जो है वो बहुत ज़्यादा मेजर फैक्टर है। इसी तरह से जो ममालिक जिनके ताल्लुकात अच्छे हैं वहाँ पे फ्री ट्रेड है, वहाँ पे कोई टैक्सेस नहीं, उनकी प्रोडक्ट्स को ईजिली जो है वो अपनी मंडियों के अंदर जाने देते हैं, जिससे उनको फ़ायदा है। तो बेसिकली जब इकोनॉमी अच्छी होगी तो नेचुरली क्या होगा, रियासत जो है वो मजबूत होगी या मुल्क जो है वो स्ट्रांग होगा। जब मुल्क स्ट्रांग होगा तो ऑब्वियसली मैं जो है या हम जो हैं वो क्या होंगी जी, हम भी स्ट्रांग होंगे। इसका मतलब हम भी जो है वो क्या हैं, कनेक्टेड हैं इस इकोनॉमी के साथ जो IR बिल्ड कर रहा है या IR के थ्रू बिल्ड करने की कोशिश की जा रही है। आज हम देखें हमारा जो चाइना के साथ लिंक है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, ठीक है, चाइना के साथ जो हमारा लिंक है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और वो टोटली जो जो है वो किसके ऊपर बेस कर रहा है, वो बेस कर रहा है जी इकोनॉमी के ऊपर। हमारी जो इकोनॉमी है उसको चाइना की तरफ से बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिल रही है। तो इसका मतलब ये है कि हम जो है वो किससे किससे जुड़े हुए हैं, IR के थ्रू चाइना से। इसका मतलब उसका फ़ायदा किसको है, हमारे मुल्क को। हमारे मुल्क को फ़ायदे का मतलब हमें फ़ायदा है। अगर मुल्क आगे जाएगा तो हमें जो है उसका फ़ायदा होगा, मुल्क पीछे जाएगा तो हमें उसका नुकसान होगा, हमें ज़्यादा टैक्सेस पे करने पड़ेंगे, हम जो है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करेंगे। आगे अगर हम बात करें तो देखिए, हम बात करते हैं अगर सोशल इंटरेक्शन की या ग्लोबलाइजेशन की, तो उसके लिए भी IR बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज दुनिया जो है वो ग्लोबलाइज हो चुकी, और अगर ग्लोबलाइज हो चुकी तो इस, इसका मतलब क्या है कि वो एक विलेज बन चुकी है। अब ये कोई डिफरेंस नहीं कि मैं पाकिस्तान में हूँ, ठीक है, और कोई शख्स जो है वो अमेरिका के अंदर है। अगर मुझे बिजनेस करना है, मुझे ट्रेड करनी है, मुझे उसके साथ सोशल लिंक्स रखने हैं, तो मेरे लिए कोई प्रॉब्लम नहीं, मैं यहाँ बैठ के रख सकता हूँ, मुझे किसी भी किस्म का कोई प्रॉब्लम नहीं। इसका मतलब ये है कि अब जब मुझे जो है मेरे मुल्क मेरा मुल्क मुझे सपोर्ट करेगा दूसरे ममालिक के साथ रिलेशंस रखने में, ठीक है, तो क्या होगा, मुझे फ़ायदा होगा, मेरे मुल्क को भी फ़ायदा होगा, मुझे भी फ़ायदा होगा। क्योंकि अगर लेट सपोज मैं अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन रन कर रहा हूँ या कोई कंपनी रन कर रहा हूँ, तो वो जितना ज़्यादा तरक्की करेगी तो इसका मतलब यह है कि उतना ज़्यादा मैं टैक्स पे करूँगा रियासत को या स्टेट को, तो स्टेट को फ़ायदा है मेरे बिजनेस से। बिल्कुल वैसे ही अगर जितने ज़्यादा अच्छे रिलेशंस हमारे मुल्क के दूसरे ममालिक के साथ होंगे तो सोशली हम उतने ज़्यादा इंटरेक्ट होंगे, उतना ज़्यादा दुनिया हमारी तरफ आएगी, ठीक है। उससे क्या होगा कि हमें जो है वो फ़ायदा होगा और हम आगे बढ़ेंगे। इसका मतलब सोशली भी जो IR है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है।
अब इसी तरह से जो ममालिक के रिलेशंस है, जो कंट्रीज़ के रिलेशन है, आज देखिए आज पाकिस्तान अगर बहुत से चैलेंजेस से गुजर रहा है तो उसके पीछे सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि दूसरे ममालिक जो हैं वो हमें शक की नज़र से देखते हैं, या शायद हमारी जो इमेज बिल्ड हुई हुई है, जो जो कि एक ज़माना लगा बिल्ड होने में, ठीक है, तो वो इमेज जो है बहुत ख़राब बिल्ड हुई हुई है, जिसके नतीजे के तौर पर आज दुनिया हमें और तरह से देखती है, ठीक है, और हमसे वो रिलेशंस नहीं रखना चाहती जो दूसरे ममालिक के साथ उसके रिलेशंस होते हैं। उसका सबसे अगर आप बड़ी एग्जाम्पल देखें, देखें कश्मीर के ऊपर हमें कितने ममालिक ने सपोर्ट किया, और अगर सपोर्ट नहीं किया तो क्यों नहीं किया, एक क्वेश्चन है, क्योंकि हम इकोनॉमिकली जो है वो इतने स्ट्रांग नहीं जितना इंडिया है, और जितना फ़ायदा इंडिया दे सकता है दूसरे ममालिक को उतना हम नहीं दे सकते। इसका मतलब दुनिया उनकी तरफ ज़्यादा झुकी हुई है, हमारी तरफ कम झुकी हुई है, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीज़ें अब इंटरनेशनली यहाँ पे मैटर कर रही हैं हमारे लिए, ठीक है। तो इसका मतलब जो एक मुल्क है दूसरे मुल्क के साथ उसके जो रिलेशन हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं हर लिहाज से, ठीक है। इसके अलावा अगर बात की जाए एक्टिविटीज़ की, पॉलिसीज़ की, एनजीओज़ की, आईजीओज़ की या मल्टीनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस की, तो देखिए ये आज हर मुल्क के अंदर मौजूद हैं। आज अगर आप देखिए पाकिस्तान के अंदर जो आप सुबह से लेकर शाम तक जो प्रोडक्ट्स ख़रीदते हैं, ठीक है, वो प्रोडक्ट्स आप क्या ख़रीदते हैं, क्या उनमें कितने परसेंट ऐसी प्रोडक्ट्स हैं जो मेड इन पाकिस्तान हैं, ठीक है, उसमें से 99% प्रोडक्ट्स आप जो ख़रीद रहे हैं वो सारी की सारी मल्टीनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस की हैं। इसका मतलब क्या है कि हम जो डेली चीज़ें जो यूज़ कर रहे हैं इवन पूरी दुनिया के अंदर, वो क्या हो रही हैं जी, वो मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशंस की हैं। तो इसका मतलब वो अपना रोल प्ले कर रही हैं एज ए ट्रेड। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर हमारे रिलेशंस अच्छे हैं और बेहतर हैं तो हम उसमें फ़ायदा हासिल कर रहे हैं, अगर अच्छे नहीं तो हम फ़ायदा नहीं हासिल कर रहे। और अगर हम अच्छे नहीं रखते तो ये इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस यहाँ पे आके कभी भी काम नहीं करेंगे जो हम चैलेंज एक फेस कर रहे हैं, क्योंकि हर चीज़ इंटरकनेक्टेड है, ये याद रखिएगा, हर चीज़ इंटरकनेक्टेड है। अब कैसे इंटरकनेक्टेड है हम इसको बहुत ज़्यादा अच्छे समझ सकते हैं कि जैसे हम आईएमएफ के प्रोग्राम्स ले रहे हैं, ऐसा ही है। अब आईएमएफ के प्रोग्राम्स हम ले रहे हैं, लेकिन आईएमएफ हर बार जो है बहुत टफ जो है वो शराइत के ऊपर एक तो हमें टैक्स देता है, हमें जो है वो लोन देता है और ऊपर से हमसे लेता है, तो उसके बाद जो है वो और ज़्यादा हमारे ऊपर बर्डन आ जाता है। यानी हम ले तो रहे हैं लेकिन लेकिन हमें बहुत सी बातें आईएमएफ से सुननी पड़ती हैं, वो शराइत माननी पड़ती हैं जो हम नहीं चाहते कि हम मानें। जैसे अगर वो टैक्स को इंक्रीज़ करते हैं या हर डिपार्टमेंट के अंदर ही आईएमएफ का जो लोन है वो इन्फ्लुएंस करता है। इसका मतलब ये है कि वो जो लोन है अब अगर हुकूमत ले रही है तो इसका मतलब क्या है, उसको शरह सूद के ऊपर ले रही है, उसके नतीजे के तौर पर उसे टैक्सेस बढ़ाने पड़ेंगे, ठीक है। अब जब टैक्सेस बढ़ेंगे तो उसका बोझ किसके ऊपर आएगा, उसका बोझ आएगा आम आदमी के ऊपर। इसका मतलब आम आदमी कैसे जो है वो आप देखें आईएमएफ के चुंगल में फंसा हुआ है कि वो वहां पे बैठ के, बाहर के ममालिक में बैठ के हमें कंट्रोल कर रहे हैं, क्योंकि जब हमारी स्टेट ऐसी पॉलिसीज जो आईएमएफ कहेगी अडॉप्ट करेंगी तो वो पॉलिसीज डायरेक्टली हमारे ऊपर जो है वो असरअंदाज होंगी। इसी तरह से एक बहुत रिसेंट एग्जांपल आप लें औरत मार्च के हवाले से। अब देखिए एनजीओज का रोल आप देखिए यहाँ पे कितना स्ट्रांग है IR के अंदर। इस टाइम पे क्या रियासत इतनी कमज़ोर है कि वो औरत मार्च को रोक नहीं सकती? क्वेश्चन ये है, मैं जनरल बात कर रहा हूँ, प्लीज़ इसके ऊपर तनकीद आपने हरगिज़ नहीं करनी, मैं समझाने के लिए बात कर रहा हूँ। लेकिन एक देखिए, अगर औरत मार्च को रियासत चाहे तो रोक सकती है, लेकिन क्यों नहीं रोकती? सिर्फ और सिर्फ IR की वजह से, क्योंकि ये औरत मार्च जो है ये फॉरेन फंडेड, नॉर्मली ये माना जाता है, एक राय है कि यार फॉरेन फंडेड है, एन जी ओज करवाती हैं, तो एन जी ओज को अगर हम अपने मुल्क में बैन करेंगे तो उससे क्या होगा, जो हमारा सॉफ्ट इमेज है, ये जो सॉफ्ट इमेज है ये International relations के अंदर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, जिसको आगे हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सॉफ्ट इमेज खराब होगा हमारा कि यार हम इतने ज़्यादा कंजर्वेटिव हैं कि हम एक मार्च को जो है वो बर्दाश्त नहीं कर सकते, और हम जो है ना इस तरह से अगर चार पाँच सौ लोग बाहर आ जाते हैं तो हम उसके लिए इतना ज़्यादा जो है वो परेशान हो जाते हैं, स्टेट इतनी कमज़ोर है। इसका मतलब यह है कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस जो है उनका एक प्रेशर होता है, उस प्रेशर की वजह से रियासत इसको रोक नहीं सकती, रियासत इसको रोकती भी नहीं, ठीक है, अपने इमेज को मेंटेन करने के लिए और इन एन जी ओज़ की पावर की वजह से कि आज सोसाइटीज़ के अंदर आप देखिए हज़ारों एन जी ओज़ काम कर रही है। सबसे पहले तो आप बात की की जाए तो यूएन की ही बात करें कि यूएन किस तरह से अपने पंजे जो है वो गाड़े हुए है पूरी दुनिया के अंदर और किस तरह से जो है ये दुनिया को रन कर रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब यह है कि ये सारी की सारी एन जी ओज़ बहुत ज़्यादा पावरफुल हैं। इस औरत मार्च का एक आम आदमी की ज़िंदगी के ऊपर या हमारी सोशल लाइफ के ऊपर एक असर तो हो रहा है, असर हो रहा है, इसी वजह से हम शोर कर रहे हैं। इसका मतलब हम फिर भी नहीं रोक पा रहे क्योंकि एन जी ओज़ का प्रेशर है, और एन जी ओज़ को क्यों नहीं रोक पा रहे? क्योंकि हमारे रिलेशंस हैं, हमारे रिलेशंस ख़राब होते हैं। तो हर चीज़ इंटरकनेक्टेड है एक दूसरे के साथ। अब अगर हम बात करें एंशिएंट टाइम्स की कि पुराने वक्तों के अंदर देखिए क्या होता था, तो देखिए पुराने वक्तों के अंदर अगर हम बात करें तो उसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या चीज़ है कि पुराने वक्तों के अंदर भी स्टेट के रिलेशंस थे, लेकिन उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट था वो ट्रेड था, क्योंकि उस ज़माने में इंपीरियलिज्म थी, बादशाहत था, जिसका दिल करता दुनिया को फतह करने का वो निकलता जी दूसरे ममालिक को फतह करता जाता। तो उसे ये प्रॉब्लम तो हरगिज़ नहीं था कि यार उसे इसलिए रिलेशंस रखने हैं ताकि उसे फ़ायदा हो सके। ये तो उसे अगर फ़ायदा लेना था तो वो दूसरे को जो है ना वो उसकी जो टेरिटरी है, उसकी जो सोवरेनिटी है उसको पामाल करता। तो उस टाइम पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो थी वो ट्रेड के रिलेशंस थे, चाहे वो स्टेट रखती या चाहे वो लोगों के बीच में थे। जैसे हम एग्जांपल लेते हैं जी, जैसे अरब जो है वो हिंदुस्तान के साथ ट्रेड करते रहे और एक ज़माने से करते रहे। इसी तरह से अगर हम बात करते हैं जी यहाँ पे सिल्क रोड की, तो देखिए अब ओल्ड टाइम्स में क्या होता कि चाइना जो यूरोप है, यूरोप से लोग क्या करते जी चाइना आते और यहाँ जो है वो सिल्क की ट्रेड करते, जिस वजह से सिल्क रोड इतना ज़्यादा फेमस हुआ। तो इसका मतलब उस टाइम पे भी जो रिलेशंस थे वो मौजूद थे, लेकिन क्योंकि वो ऑफिशियल नहीं थे, वो पब्लिक के बीच में ज़्यादा थे, ट्रेडर्स के बीच में थे, इसलिए उनके ऊपर इतनी ज़्यादा डिबेट नहीं होती थी। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि स्टेट्स की टेरिटरीज चेंज होती रहती हैं। ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम था कि एक बादशाह ने फतह किया साथ वाली स्टेट को तो उसकी टेरिटरी चेंज होगी, दूसरी जो स्टेट थी उसकी जो सोवरेनिटी वो खत्म हो गई, फिर कुछ टाइम के बाद चेंज होगी, तो ये प्रॉब्लम था। तो उस टाइम पे भी जो रिलेशंस बिल्ड होते थे वो सारे के सारे ट्रेड के रिलेशंस थे जो कि मौजूद थे। फिर उसके बाद हमने देखा वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद हम मानते हैं कि भाई बहुत ज़्यादा जो है वो ये जो International relations है बहुत ज़्यादा फास्ट हो गए और उसके बाद दुनिया बहुत चेंजेस चेंज तेज़ से चेंज हुई। उसका सबसे बड़ा रीज़न क्या था कि वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद तकरीबन तकरीबन नाइन्टी परसेंट जो कंट्रीज़ थे वो सारे के सारे इंडिपेंडेंट स्टेट्स बन गए, क्योंकि उससे पहले अगर वो बादशाहत के अंडर आते थे कहीं ना कहीं कब्जा किया हुआ था, जैसे कॉलोनीज बनी हुई थी, तो वो चेंज हुई। तो उसके बाद क्या हुआ कि मुल्क आज़ाद हुए तो ममालिक ने एक दूसरे के साथ रिलेशंस बिल्ड करना स्टार्ट किए। आज अगर हम बात करें एक आइसोलेटेड स्टेट की, जैसा पाकिस्तान ने एक वक्त गुजारा कि पाकिस्तान जो है वो उसके बारे में कहा गया कि भाई एक आइसोलेटेड स्टेट है, या जैसे ईरान की आप आज बात करें कि वो जो है वो कितने मुश्किल क्राइसिस से गुजर रहा है कि अगर हम ये कहते हैं कि भाई हमें International relations नहीं रखने, हमें दूसरे ममालिक को नहीं मानना, तो फिर क्या होगा? इसका मतलब हम आइसोलेट हो जाएंगे। जब हम आइसोलेट होंगे तो हमारी ट्रेड कट ऑफ हो जाएगी, हमारी security जो है वो प्रॉब्लम हो जाएगी, हमारे ऊपर सेंक्शंस आएंगी जैसे ईरान फेस कर रहा है इस टाइम पे, हमारे जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है जो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है वो ख़त्म हो जाएगी। इसका मतलब ये है कि जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो हमारे ममालिक में आना छोड़ देंगी, जॉब क्रिएशन ख़त्म हो जाएगी। तो आइसोलेटेड स्टेट उसके लिए बहुत मुश्किल है सर्वाइव करना, जैसे ईरान के लिए, ठीक है। इसी तरह से जो एक एक्टिव स्टेट है, जैसे आप बात करें इंडिया की, तो देखिए हमने कितना हाईलाइट किया कश्मीर के इशू को, बावजूद इसके इंडिया को बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा। क्यों? क्योंकि एक बहुत एक्टिव स्टेट है, उसकी लॉबिंग, उसकी diplomacy बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। इसी तरह से जो बाकी स्टेट्स हैं जिनकी diplomacy स्ट्रांग है इस टाइम पे वो देखें टॉप पे हैं, वो एंजॉय कर रही हैं, वो बहुत ज़्यादा प्रिविलेजेस जो है वो एंजॉय कर रही हैं। तो अगर बात करें ओल्ड टाइम्स की, तो जैसे बता चुका हूं कि ट्रेड relations जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। उसके बाद मिडिल टाइम्स के अंदर भी जो है मिडीवल जो एजेस थी उसके अंदर भी ट्वेल्थ सेंचुरी से लेके एटीन सेंचुरी तक जो है हमें नज़र आता है कि ट्रेड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रही उस टाइम पे अंदर भी। जैसे एग्जांपल लेते हैं तो ईस्ट इंडिया कंपनी हिंदुस्तान के अंदर क्यों आई, क्वेश्चन ये है, ट्रेड के लिए आई। इसका मतलब वो भी एक IR ही था कि हमारे जो relations बिल्ड हुए यहाँ पे मुगल एम्पायर के अगर relations बिल्ड हुए किसके साथ जी, हिंदुस्तान के यूके के साथ, तो इसका मतलब वो क्या था, वो भी IR था। गो के जो बाद में चेंज हुआ और कॉलोनिज्म का एक जो है वो एक दौर स्टार्ट हो गया जिसके नतीजे के तौर पे कॉलोनी बनी, लेकिन एक्चुअली में उस टाइम पे भी ट्रेड relations मौजूद थे। फिर अगर हम बात करें लेट मिड मिडल एजेस की, तो लेट मिडल एजेस के अंदर यानी कि एटीन्थ और नाइनटीन सेंचुरी की अगर हम बात करें तो जिस टाइम पे ओरिजिनली जो है वो स्टेट्स आहिस्ता आहिस्ता आज़ाद होना स्टार्ट हुई और उस टाइम पे हमने देखा कि आहिस्ता आहिस्ता क्या हुआ कि relations बिल्ड हुए और IR जो है वो सामने आया। हमने देखा कि international relations को प्रॉपरली जो है वो मैनेज करके जो है मैनेज किया जा रहा है एटीन्थ या नाइनटीन सेंचुरी के अंदर, जिसको हम आगे जो है वो स्टेट सिस्टम के अंदर डिस्कस करेंगे। और इस टाइम पे मल्टीनेशनल का आप रोल देख लें कि मल्टीनेशनल कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही हैं, चाहे उसकी प्रोग्रेस में कर रही हैं या चाहे उसको पीछे लेके जा रही हैं, लेकिन वो एक रोल प्ले कर रही हैं हर तरह से, ठीक है। क्योंकि आज इंपीरियलिज्म ख़त्म हो चुका, लेकिन आज ये जो मल्टीनेशनल्स हैं इनका इंपीरियलिज्म है, दुनिया के ऊपर इनका होल्ड है। इसी तरह से security डिलेमा की अगर हम बात करें तो एक मुल्क को दूसरे मुल्क के साथ सबसे इंपॉर्टेंटली जो relations रखने हैं वो किस लिए रखने हैं, अपनी security को या बैलेंस करना है अपनी पावर को, ठीक है। पावर बैलेंस जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसी तरह से अगर बात करें नेशनल security की, तो नेशनल security के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है मिलिट्री, कि हमें एक फ़ौज रखनी पड़ेगी, ठीक है, अपनी security को मेंटेन करने के लिए, और उस फ़ौज को वेपन्स चाहिए होंगे। अगर हम वो खुद बना सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन नहीं बनाएंगे तो इसका मतलब हमें सुपर पावर्स के साथ जो है वो रिलेशंस मैनेज करने पड़ेंगे। जैसे पाकिस्तान की एक history रही कि पाकिस्तान के अमेरिका के साथ जो है वो रिलेशंस रहे जब से पाकिस्तान आज़ाद हुआ, सिर्फ इसलिए कि उसमें सबसे ज़्यादा फ़ायदा हमारी मिलिट्री का था। क्यों? कि उनको वेपन्स मिलते थे, उनको एड मिलती थी, तो वो बहुत ज़्यादा एक फ़ायदा होता था। इसका मतलब हम अमेरिका के साथ रिलेशन में रहे जैसे सीटो सेंटो के अंदर, तो उससे हमें फ़ायदा ये हुआ कि एटलीस्ट हम भी जो है वो एक सेफ साइड पे कहीं ना कहीं रहे, वो किसी ना किसी हद तक रहे, अलायंसेज रही। तो आज दुनिया अपने आप को सेव करने के लिए क्या करती है जी, पावर्स को मैनेज करती है। बैलेंस ऑफ पावर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वर्ल्ड वॉर सेकेंड और वर्ल्ड वॉर फर्स्ट हमारे सामने एग्जाम्पल्स हैं कि उसमें क्या हुआ, ठीक है। इसी तरह से मिलिट्री जब बहुत ज़्यादा होगी तो उसके लिए देखिए टैक्सेस जो है वो लगाने पड़ेंगे, टैक्सेस लगाने पड़ेंगे या वॉर होगी तो उससे क्या होगा, उससे भी लोग जो है वो सफ़र होंगे। तो इसका मतलब ये है कि अगर हम जंग में नहीं जाएंगे तो हम इन चीज़ों से बच सकते हैं, लेकिन जब हम हम जंग में तब नहीं जाएंगे जब हमारे साथ कोई स्ट्रॉन्ग जो है वो एलाय होगा, क्योंकि अगर हमारी दोस्ती किसी तगड़े शख्स के साथ है तो ऑब्वियसली हमसे हर कोई डरेगा। तो अगर हम कमज़ोर हैं तो हर कोई वॉर पे तैयार हो जाएगा, हमें जो है वो शिकस्त देने की कोशिश करेगा, जंग की कोशिश करेगा। तो नतीजे के तौर पे क्या होगा कि लोग जो हैं वो सफ़र करेंगे। जैसे कि जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ है वहाँ पे तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं। इसी तरह से ह्यूमन राइट्स जो हैं या सिविल राइट्स जो हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आज के ज़माने में, और ये भी एक इंटरनेशनल इशू ही है। आप देखिए कितनी ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं वो आज काम कर रही हैं ह्यूमन राइट्स के ऊपर, कि एक शख्स को ह्यूमन राइट्स के ऊपर अगर ह्यूमन राइट्स उसका इशू उठा दें तो उसको सज़ा देना एक मुल्क के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। आप पाकिस्तान के अंदर हज़ारों ऐसी एग्जाम्पल्स देखेंगे, ठीक है, बहुत ज़्यादा मुश्किल, क्योंकि इंटरनली हमें प्रॉब्लम नहीं, लेकिन जहाँ पर ह्यूमन राइट्स की बात आ जाए तो वहाँ पर यूएन बहुत ज़्यादा एक्टिव है, वहाँ पे यूएन एक्टिव हो जाएगा, वहाँ पे दूसरी ऑर्गेनाइजेशंस एक्टिव हो जाएंगी, वो कहेंगी ना भाई आप तो जो है वो बहुत ज़्यादा फिर बात नहीं है, कंजर्वेटिव हैं आप, इस तरह की आपकी स्टेट ये है, सॉफ्ट इमेज ख़राब होता है, तो उससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स जो है वो ममालिक के लिए पैदा होते हैं। अब देखिए, अब अगर हम बात करते हैं स्कूल ऑफ थॉट्स की, तो IR के अंदर हमें नजर आता है four different types of school of thoughts जो बहुत ज़्यादा फेमस हैं, ठीक है, जो कि मुख्तलिफ बातें करते हैं। अब ये सारे के सारे, क्योंकि IR सारे के सारे अब law तो कोई है नहीं, ये सारे के सारी थ्योरीज हैं, तो अब इसका मतलब जब थ्योरीज हैं तो कोई भी गलत नहीं हो सकता, हर कोई अपने अपने पॉइंट के ऊपर जो है वो कहीं ना कहीं ठीक है, और जो आर्गूमेंट वो दे रहा है वो वैलिड है कहीं ना कहीं। तो वो जो डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट्स हमें नज़र आएंगे, जिनको हम आगे जो है मजीद जब आगे बढ़ेंगे तो डिटेल से डिस्कस करेंगे, लेकिन यहाँ पे वो डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट्स, जैसे अब अगर एक स्कूल ऑफ थॉट है रियलिज्म का, जो हकीकत पसंदी की बात करता है, जो कहता है भाई आज जो है ना आपको जो दिखाई दे रहा है उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो security ही है एक मुल्क के लिए कि भाई जो रियलिस्ट फिलोसोफर्स हैं या जो रियलिस्ट I R के थ्योरिस्ट हैं वो क्या बात करते हैं, वो कहते हैं भाई security सबसे इंपॉर्टेंट है और security के लिए क्या चीज़ है जी, पावर politics आपको करनी चाहिए, जैसे अमेरिका पावर politics करता है, ठीक है, जैसे इंडिया करता है पावर politics, यही आज आपको जो है वो सेव कर सकता है। ये कॉन्फ्लिक्ट्स जो हैं, ये जो वॉर्स हैं, यही हकीकत है दुनिया की। और हकीकत में अगर हम देखते हैं तो हमें दिखाई देता है कि हाँ यार ऐसा ही तो हो रहा है दुनिया के अंदर कि भाई आज तो सारी की सारी पावर politics है। अगर पाकिस्तान जो है वो रिलेशन रखना चाहता है चाइना के साथ तो एक तो ट्रेड तो है ही है, लेकिन दूसरा क्यों है, क्योंकि वो अपने आप को स्ट्रॉन्ग कर रहा है ताकि दुश्मन के मुकाबले मजबूत हो सके। तो इसका मतलब पावर politics हो रही है आज, आज हम अगर देख रहे हैं तो एक स्कूल ऑफ थॉट ये है। दूसरा स्कूल ऑफ थॉट बात करता है लिबरलिज्म की। भाई ये जो है ना, ये जो है बड़े ख्याली लोग हैं, फिलोसोफर्स टाइप लोग हैं, और ये बात करते हैं आज़ादी की। जैसे आप भी, आप में से सुनने वाले भी बहुत से ऐसे होंगे जो जो कहेंगे हाँ यार ये सही कह रहे हैं। हकीकत यही है कि आज दुनिया को जो है ना वो कॉपरेशन की ज़रूरत है, पीस की ज़रूरत है, प्रोग्रेस की ज़रूरत है, तरक्की करे, ये क्या लड़ाई झगड़े लगाए हुए हैं, अब बस बहुत हो जाए, अमन होना चाहिए। आपने सुना ना कि भाई ये जंगें ही क्यों, अब दुनिया को अमन की तरफ जाना चाहिए, दुनिया अमन की जगह है और यहाँ पर पीस होना चाहिए, हर एक रहे आज़ादी से रहे, ठीक है। तो ये एक आपको स्कूल ऑफ थॉट मिलेगा, लेकिन ये हकीकत में ऐसा होता नहीं। एक थर्ड मिलेगा international society order and justice की बात करेगा स्कूल ऑफ थॉट। ये जो इंटरनेशनल सोसाइटी है ये सबसे ज़्यादा जो बात करेगी, इसके नज़दीक ये ग्लोबलाइज सोसाइटी है, इसके नज़दीक ये जो ममालिक हैं इनकी ज़्यादा अहमियत नहीं। अगर इंपॉर्टेंस है कुछ तो वो क्या है जी, वो ऑर्डर है, जस्टिस है, इंसाफ का निज़ाम है, ठीक है। इसके अलावा इनकी वो क्वालिटीज़ जो कि एक दूसरे के साथ मैच करती हैं, जैसे हम इंसान हैं तो हम सबको चाहिए रूल ऑफ लॉ चाहिए, ठीक है, हम हमें इंस्टीट्यूशंस चाहिए बेहतरीन किस्म के जो हमें प्रोटेक्ट कर सके, जो हमें बेहतर बना सकें। एक ऐसा स्कूल ऑफ थॉट आपको दिखाई देगा, ठीक है। जैसे यूएन काम कर रहे हैं तो वो क्या कर रहा है, वो उसी के ऊपर काम कर रहा है। अच्छा, एक एक और स्कूल ऑफ थॉट दिखाई देगा जो बहुत ही इंपॉर्टेंट बात करता है, ठीक है जी, इंटरनेशनल पॉलिटिकल इकोनॉमी। ये जो इकोनॉमी के थ्योरिस्ट हैं ये बहुत ज़्यादा जो है ना इंपॉर्टेंट है और इसी के ऊपर आजकल बहुत ज़्यादा काम भी हो रहा है। हम देखते हैं रियलिज्म के ऊपर आप देखें कितना ज़्यादा काम हो रहा है, security के ऊपर और आई पी ईज़ के ऊपर जो है वो देखें कि ये क्या बात करते हैं। ये बात करते हैं वेलफेयर की, ये बात करते हैं वेल्थ क्रिएशन की, ये बात करते हैं पोवर्टी को ख़त्म करने की, ये बात करते हैं इक्वालिटी की कि आज भाई दुनिया बराबर है, हमारा जो टारगेट है दुनिया से वो क्या है, वो गुर्बत को ख़त्म करना है। जैसे आप देखें वर्ल्ड बैंक कर्जा देता है दूसरे ममालिक को, पाकिस्तान कर्ज लेता है जी कि भाई हमने जो है वो यहाँ पे एहसास प्रोग्राम स्टार्ट किया तो हमें कर्ज दें, हम क्योंकि यहाँ पे पॉवर्टी को ख़त्म करेंगे, हम गरीब लोगों को खाना देंगे। इसका मतलब एक वो दुनिया है जो हमें यहाँ पे दिखाई दे रही है कि वो बात करती है वेल्थ क्रिएशंस की, कि वो ये लड़ाई झगड़े से वो भी दूर रहना चाहती है। तो ये डिफरेंट टाइप के स्कूल ऑफ थॉट्स हमें यहाँ पे देखने को मिलेंगे।
इसके अलावा जो मेन फोकस है IR का वो किसके ऊपर है, वो है जी diplomacy के ऊपर। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट रोल जो प्ले करती है, वॉर है, ट्रेड है, अलायंसेज हैं और कल्चरल एक्सचेंज है या ऑर्गेनाइजेशन है जो इंटरनेशनल, इनके ऊपर एक बहुत ज़्यादा मेन फोकस है IR का कि वो इनको स्टडी कर रहा है कि भाई ये किस तरह से चेंज हो रही हैं चीज़ें। इसी तरह से कॉन्फ्लिक्ट्स एंड कॉपरेशंस की बात करता है कि कहाँ पे भाई कोई पंगा है और कहाँ पे कॉपरेशन हो रही है, किस तरह से चीज़ मैनेज हो रही है। International security की बात करता है, जैसे आप देखें International security, अब एफ ए टी एफ की बात करें तो पाकिस्तान कितने टफ टाइम से गुजर रहा है कि वो कहते हैं भाई आप जो है वो टेररिस्ट फंडिंग करते हैं तो International security के लिए प्रॉब्लम है। इसी तरह से वॉर एंड टेरर अगर बात करें अमेरिका की कि वो 20 साल से जो है वो अफगानिस्तान के अंदर घुसा हुआ क्या कर रहा है कि भाई International security को थ्रेट है अगर हम तालिबान को छोड़ देंगे, अलकायदा को छोड़ देंगे, आज इसके ऊपर बात हो रही है, ठीक है। इंटरनेशनल पॉलिटिकल इकोनॉमी की बात हो रही है, जैसे ऊपर मैंने कहा कि आज जो है ना फ्री ट्रेड है और फ्री ट्रेड को प्रमोट किया जा रहा है, आज जो है वो दुनिया ग्लोबल विलेज बन चुकी। अब इन एरियाज़ को डिस्कस करने के लिए या वो कौन से कोर एरियाज़ हैं जिनको स्टडी किया जाता है इन चीज़ों को मैनेज करने के लिए, इनको देखने के लिए, तो उसमें हम सबसे पहले देखते हैं हमारे पास एट मुख्तलिफ तरह की जो है वो हमारे पास कैटेगरीज हैं जो कि बेसिक हैं। इसके अलावा बहुत सी ऐसी हैं जिनमें जो है वो डिस्कस किया जा रहा है IR को, जैसे कि नेशन स्टेट और उनके रिलेशंस जो है वो क्या हैं, एक नेशन स्टेट क्या है, ठीक है, और उसके रिलेशंस क्या हैं, एक आज़ाद रियासत और उसके दूसरे ममालिक के साथ ताल्लुकात को आज स्टडी किया जाता है। नॉन स्टेट एक्टर्स का रोल क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट जैसे एनजीओज वगैरह हैं। इंटरनेशनल पॉलिटिकल इकोनॉमी क्या है, किस तरह से रन कर रही है, किस तरह से पॉलिटिकल इकोनॉमी जो है वो छोटे ममालिक के साथ कैसे मैनेज करती है, बड़े ममालिक को क्या फ़ायदे होते हैं उससे और किस तरह से वो मोनोपोली क्रिएट करते हैं। International security की बात की जाती है, जैसे टेररिज्म की अगर हम बात कर रहे हैं या टेररिज्म फंडिंग की बात कर रहे हैं या ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस जैसे I S I S की बात करें अगर, तो वो मिडिल ईस्ट के अंदर जो है वो क्या प्रॉब्लम है। ग्लोबलाइजेशन को डील करते हैं कि आज के ये चेंजिंग वर्ल्ड है इसमें ग्लोबलाइजेशन जो है वो कैसे जो है फासली हो रही है, जब दुनिया में ये ख़त्म होता जा रहा है कॉन्सेप्ट नेशन स्टेट का, क्योंकि अब देखिए जब ग्लोबलाइजेशन है तो एक नेशन स्टेट का एक कॉन्सेप्ट बहुत ही आम सी चीज़ रह जाती है। अब हर मुल्क दूसरे मुल्क के साथ उसके ऐसे रिलेशंस बिल्ड हो चुके हैं। अब देखिए कोविड के अंदर ही कितनी तेज़ी से फैला सिर्फ और सिर्फ ग्लोबलाइजेशन की वजह से कि वहाँ से लोग यहाँ, यहाँ से लोग वहाँ, तो उससे प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा क्रिएट भी हो रही हैं, लेकिन उससे अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा पैदा भी हो रही हैं। तो प्रॉब्लम ये है कि ये जो प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं इनको कैसे आइडेंटिफाई किया जाए और ये जो फ़ायदे हैं इनको कैसे मैक्सिमम किया जाए, यही ग्लोबलाइजेशन के ऊपर IR की स्टडी है। अच्छा, इसके अलावा फॉरेन पॉलिसीज़ की बात करते हैं, जो सुपर पावर्स हैं उनकी कि किस तरह से, अब जैसे अमेरिका है तो हम बात करें कि जो बाइडन साहब की, ठीक है, तो जो बाइडन क्या क्या पॉलिसीज़ जो है वो अडॉप्ट करेंगे इन फ्यूचर, और उनमें जो पाकिस्तान है उसकी क्या बात हो सकती है, इंटरनेशनली चाइना के हवाले से क्या बात हो सकती है, जो ट्रेड वॉर लगी हुई है, इसका मतलब इनकी foreign policies time to time जो चेंज होती हैं तो उसको डिस्कस करना। इंटरनेशनल इन्वायरमेंट आप देखें आज बहुत बड़ा इशू है जिसके ऊपर जो है वो कितनी ज़्यादा कॉन्फ्रेंस हो चुकी हैं और यूएन बहुत ज़्यादा एक्टिव रोल जो है उसके ऊपर प्ले कर रहा है और टाइम टू टाइम वो कॉन्फ्रेंसेस भी जो है वो कंडक्ट करवाता है, इवन पेनल्टीज डालता है जो ममालिक उसकी बातें नहीं मानते, ठीक है। तो ये इंटरनेशनल इन्वायरमेंट आज बहुत बड़ा की इशू है।
और इंटरनेशनल टेररिज्म जैसे ये तो इशू है ही है ऑब्वियसली, इसके ऊपर बातचीत की जा रही है, या इसके ऊपर आप देखें जैसे इस्लाम को जो है वो पॉइंट आउट किया जा रहा है कि भाई टेररिज्म सिर्फ वहीं से आ रही है, तो इस्लामिक कंट्रीज़ के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। तो यहाँ पे जो है इस तरह से इस चीज़ों के रोल को जो है वो मैनेज करना कि भाई इस्लाम का जो है टेररिज्म से ताल्लुक नहीं, लेकिन ये कौन आइडेंटिफाई करेगा किस तरह से, तो ये सारे के सारे वो कोर जो एरियाज़ हैं जिनको जिनको स्टडी किया जाता है IR के अंदर, ठीक है, international relations के अंदर, कि ये चीज़ें बताती हैं कि जो मुल्क है वो किस सिमत पे जा रहा है, उसकी पॉलिसीज़ क्या हैं और दूसरे ममालिक की उसके साथ क्या पॉलिसीज़ हैं, उसके अगेंस्ट क्या पॉलिसीज़ हैं, और क्या जो है आने वाले टाइम के अंदर फ्यूचर के अंदर जो है वो क्या डायमेंशन बनने जा रही है दुनिया की। देखिए हिस्ट्री नॉर्मली डील करती है पास्ट को, इसी तरह से IR नॉर्मली आपको नज़र आएगा वो डील करेंगे प्रेजेंट और फ्यूचर को, और ख़ास करके फ्यूचर को, कि फ्यूचर की जो पॉलिसीज़ हैं या फ्यूचर में जो होने लगा उसको प्रिडिक्ट करना IR का सबसे इंटरेस्टिंग काम है। IR को सबसे अच्छा लगता है कि जब ये कहा जाए कि यार हमने कहा था कि 10 साल के बाद ऐसा ही होना है कि चाइना और अमेरिका जो है उनकी ट्रेड वॉर होनी और देखो हो गई, तो इसका मतलब ये है कि हमने कहा था, IR ने, IR वालों ने कहा, हमने कहा था, तो एक बहुत अच्छी बात है। तो बिल्कुल यही चीज़ें जो है वो IR के अंदर आज डिस्कस हो रही हैं। तो ये सारे का सारा इसका जो नेचर, इसकी स्कोप है, और हमने देखा कि हर चीज़ में हमें दिखाई दे रहा है कि आज IR है और हर शख्स जो है वो इवन कनेक्ट है किसके साथ जी, international relations के साथ आज कनेक्ट है। तो इसको यहाँ पे फर्स्ट को यहाँ क्लोज करते हैं और आपकी फीडबैक के लिए जो है वो कमेंट सेक्शन मौजूद है, गुड और नेगेटिव दोनों के लिए। Thank you.